Friends, students, how are you? Good morning. चलिए आज हम डिस्कस करते हैं आपका एक टॉपिक साहित्य प्रेमियों, लिटरेचर के बच्चे, एकेडमिक और आरपीएससी, कॉम्पिटिटिव पर्पस सभी तरह से एक आपका लिटरेरी टर्म सॉनेट, इसे डिस्कस करते हैं। आप बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे और पूरा सुनेंगे, आपको एक एक चीज़ क्लियर होगी। चलिए हम सबसे पहले इसके ओरिजिन की बात करते हैं। तो इट्स नॉट सर्टेन, ऐसा कहा जाता है कि बराबर ये नहीं कहा जा सकता कि सानेट का एक्चुअल ओरिजिन कहाँ से माना जाए। Even Sicilian province as two sources have been suggested for sonnet and half and 13th century earlier, Dante and later on Petrarch practiced in Italy. The term sonnet is originated in Italian word sonetto. Originally, sonetto means song, a short poem recited in the accompaniment of music. और इस तरह से इसका ओरिजिन इटली माना जाता है और मूल रूप से दाते ने सबसे पहले इसका प्रयोग किया, लेकिन ज़्यादा उसके नाम से इसकी प्रैक्टिस नहीं रही और बाद में पेट्रार्क नाम के इस पोइट ने इसका भरपूर प्रयोग किया और इसी के नाम से इसको यानी जाना गया। आप एक और बात ध्यान रखें, कॉम्पिटिटिव पर्पस से टेक्निकल चीज़ों का विशेष ध्यान रखें। फ्रांसिस्को पेट्रार्क फुल नेम, बहुत सी बार ऑप्शंस में कंफ्यूज करने के लिए इस तरह की टेक्निकल बातें आती है जो हम आपसे लास्ट में बात करेंगे। पहले इसको one by one step by step हम बात करते हैं।
जब हमें चर्चा कर चुके कि इटली में पेट्रार्क की प्रैक्टिस और पेट्रार्क के एस्टेब्लिशमेंट के साथ ही इस विधा को जाना जाने लगा, तो हम पहले ये बात कर लें कि किस तरह से आपका सानेट इटली से चलकर इंग्लैंड तक यात्रा हुई और वहाँ से चलकर साहित्य का कैसे हिस्सा बना। तो सबसे पहले यदि हम एक क्वेश्चन उठाते हैं, basically basically how many types of sonnets are there, तो आपका एक आंसर आता है basically there are two types of sonnets. एक हम बोलते हैं पेट्रार्कन मॉडल्ड और दूसरा इधर यहाँ हम बोलते हैं जब इंग्लैंड में आकर स्टेब्लिश हो गया, इंग्लैंड में आकर प्रैक्टिस में आ गया, तो हम यहाँ बोल रहे हैं इंग्लिश सोनेट। लेकिन लेटर और कालांतर में चलकर इस सोनेट्स में बड़े एक्सपेरिमेंट्स हुए और एक्सपेरिमेंट के साथ यदि हम बात करें तो एक तीसरे प्रकार का सोनेट निकल कर आया जिसमें आपका न तो आपका पेट्रार्कन न यानी शेक्सपियरियन, इन दोनों से हटकर जो सर्टेन डिसिप्लिन और सर्टेन लिमिट्स थी उसका एक मिक्स रूप और उनसे अलग हटकर हुआ, तो उसे हम आगे जाकर ये कहने लगे इरेगुलर सोनेट या हम कहेंगे उसको सूडो सोनेट। ये इरेगुलर और सूडो सोनेट अलग-अलग तरह से अलग-अलग राइटर के सर्टेन कैरेक्टरिस्टिक्स के आधार पर सर्टेन यानी जो उसके नाम हो गए। जैसे आपका जो सोनेट है सबसे यानी इसमें ऑक्सीटन सोनेट आ गया, स्पेंसरियन सोनेट आ गया और कर्टल सोनेट आ गया। कर्टल सोनेट एक ऐसा सोनेट होता है जिसमें दस टेन एंड हाफ लाइंस होती है, इनकी अलग-अलग पहचाने। हम इस सूडो सोनेट को, इस मॉडर्न सोनेट को, इरेगुलर सोनेट को एक तरफ रखते हैं और हम बेसिकली बात करते हैं कि किस तरह से सोनेट की यात्रा इटली से चलकर इंग्लैंड तक हुई और किस तरह से ये प्रैक्टिस में आया। तो पहले हम पेट्रार्कन मॉडल सोनेट जो originally originated in Italy and specially Petrarch is regarded the mentor.
पेट्रार्क के नाम से इसको जाना जाने लगा, तो इस सोनेट का वहाँ क्या स्टेटस था। सबसे पहले यदि हम सिमिलरिटीज ऑफ सोनेट और सोनेट की यदि हम बात करते हैं तो आपका a sonnet is a 14 lines poem. Sonnet 14 line की एक छोटी कविता, एक पहली सबसे पहले आउटस्टैंडिंग कैरेक्टरिस्टिक निकल कर आई। उसके बाद दूसरा, written in certain, written in certain discipline, that means iambic pentameter and 10 syllabic lines. Let us start to know, let us start to discuss iambic pentameter. हमें आयम्बिक पेंटामीटर को भी समझना पड़ेगा। मैंने पिछले वीडियोस में आपसे चर्चा में डिस्कस किया था कि iambic pentameter means a line, एक लाइन ऐसी, कविता की पंक्ति ऐसी जिसमें syllables in a line, line में जो सिलेबल्स का अरेंजमेंट है वो आपका unaccented, accented, unaccented, accented, unaccented, accented, such arrangement in a line is called iambic. Pentameter, when metrically we operate the line, और जब मेट्रिकल तरीके से हम लाइन को ऑपरेट करते हैं तो उसमें 10 syllables, and you already know syllable means syllable, 10 syllable उस लाइन में होंगे। आप सिलेबल अच्छी तरह से जानते हैं। उन सिलेबल के pair regarded foot, a pair of syllable is regarded foot. और जब 10 सिलेबल के हम पेयर बनाते हैं लाइन में, उस लाइन में these are 5 and so penta, hence the term is iambic pentameter, और इस तरह से आयम्बिक पेंटामीटर होगा। पेट्रार्कन मॉडल जो सोनेट है उसमें डिवाइडेशन, उसका राइम स्कीम, एक शेड्यूल्ड, एक फॉर्मुलेटेड बाय इट्स फाउंडर, इसके यानी फाउंडर के साथ फॉर्मुलेट की गई। 14 lines basically in Petrarchan model divided into two parts.
Petrarchan model में आपकी 40 लाइन की जो पोएम है सोनेट, ये बेसिकली दो भागों में बटी, octave 8 lines part and sestet 6 lines part. Poet ने राइम स्कीम का जो अरेंजमेंट किया वो क्या आपका A B B A, A B B A, C D E, C D E और कभी-कभी आपको ये भी मिलेगी डी सी ई। ये आपका एक पेट्रार्कन मॉडल का जो है सोनेट का राइम स्कीम। हमारा जो ऑक्टेव है उसमें आपकी दो राइम है, ए बी ए। हम राइम को गिनेंगे अल्टरनेटिवली तो उसमें दो राइम है। और सेस्टेट में यदि आप राइम की नंबरिंग करेंगे, गिनेंगे, तो उसमें देर आर थ्री राइम्स। ये आपका राइम स्कीम है पेट्रार्कन मॉडल का। उसका डिवाइडेशन दो तरह से होगा, structural dividation and thematic dividation. Petrarchan model का जो डिवाइडेशन है on the basis of structure, structure के आधार पर जब वो बढ़ता है, just after 8 line there is a gap that is marked by punctuation and in literature that is called pause and caesura. Mind yourself, आप ध्यान रखें, ये फ्रिक्वेंटली आस्क्ड इन एग्जामिनेशंस, परीक्षाओं में ये बहुत ज़्यादा बार-बार पूछा जाता है। प्लीज़ आपका स्ट्रक्चरल जो डिवाइडेशन सोनेट का, पेट्रार्कन मॉडल सोनेट का, 8 लाइन के जस्ट बाद जो ही उसमें गैप है, जो ही उसमें स्ट्रक्चरल रूप से गैप दिखा दिया जाता है, marked by full stop and that is called caesura और पोज। लेकिन जो ही सेशुरियन जो ब्रेक आता है, उस caesuran break, structural break and thematical break also. Thematically this break in Petrarchan sonnet, Petrarchan sonnet में ये जो थीमेटिकल ब्रेक है, इस ब्रेक को हम थीमेटिकली ओल्टा, ओल्टा और बाट, बी यू टी टी, ये आपको ध्यान रखना है। आपके पास स्पेशली टेक्निकल एग्जाम की दृष्टि से स्ट्रक्चरल जब हम बात करेंगे तो पोज और सेशुरा, थीमेटिक बात करेंगे तो आपका बट और ओल्टा, ये हम ध्यान रखेंगे। Latter part of six lines is called sestet, और बाद का जो छह लाइन का पार्ट बचेगा वो आपका sestet. Supplementarily these two parts are also divided in regarding subjects. जैसे आपका ऑक्टेव दो भागों में बटा तो क्वाट्रेन आपका होगा, टू क्वाट्रेन्स। आपका सेस्टेट दो भागों में बटा तो टू टर्सेट्स आपके टर्सेट होंगे। Tercet means you should know three line part और three line stanza. Tercets, there are two tercets. ये आपका पेट्रार्कन मॉडल यानी सोनेट का एक स्टैंडर्ड, एक स्ट्रक्चर और थीमेटिकल स्टैंडर्ड था। यहाँ हमारे इंग्लैंड में दो पोइट यानी जो है जो डिप्लोमेट भी थे, पोइट्स भी थे, वो for the purpose of literary journey they visited Italy and there they learned this literary fabrication. इस लिटरेरी फैब्रिकेशन को उन्होंने जाना समझा। And these two were Thomas Watt and Earl of Surrey. ये दो यानी आपके जो डिप्लोमेट भी थे इंग्लैंड के, ये पॉलिटिशियन भी और डिप्लोमेट और यानी पोइट्स भी थे। इस जिज्ञासा से वो वहाँ गए, उन्होंने सीखा। एंड टू इंग्लैंड, और इंग्लैंड में जब लौटे, they took practice. But one thing is to be known, to be learned. एक चीज़ ध्यान रखें, ये विधा वहाँ से इन दोनों के द्वारा ये लाई गई, प्रैक्टिस की गई, लेकिन अर्ल ऑफ सरे ने एक काम किया। अर्ल ऑफ सरे ने स्ट्रक्चरल जो पेट्रार्कन जो सोनेट स्टैंडर्ड था उसमें सर्टेन चेंजेस किए। कुछ कविताओं के साथ इनकी ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं रही, लेकिन सबसे बड़ी बात यह रही कि जब ये विधा यहाँ आई तो उस समय एक पोइट एलिजाबेथन एज का एक पोइट विलियम शेक्सपियर और स्पेशली एलिजाबेथन वाज In its full swing in regarding literature. Literature के तरीके से, लिटरेचर के यानी जो क्षेत्र में उस समय बहुत यानी अच्छी तरह से फला फूला था। Letter and literature was in full swing and it was Shakespeare. Shakespeare ने उसमें अपना एक विधा को प्रयोग किया, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस किया। और इसलिए अब आइए हम बात करते हैं when we say basically two type of sonnets, one is Petrarchan model and other is Shakespearean और Elizabethan model. Here first of all हम बात करते हैं Petrarchan model. Italy is originated, इसलिए हम इसको बेसिकली कहेंगे इटालियन सोनेट। पेट्रार्क ने इसको स्टेब्लिश किया, इसलिए हम इसे कहते हैं पेट्रार्कन मॉडल। ये बहुत पुराना बेसिक है, इसलिए हम इसको बोलते हैं क्लासिकल। ये सोनेट, ये विधा बाद में यहाँ एज यूजुअल ज्यों की त्यों structurally by Milton later on अपना दी गई, उसके द्वारा फॉलो की गई, इसलिए इंग्लैंड में इसको हम मिल्टोनिक सोनेट कहेंगे। इस सोनेट में in England by practice and specially Milton और मिल्टन के द्वारा और स्पेशली इस स्ट्रक्चर में धार्मिक यानी रिलीजियस सीरियस मैटर्स रहे तो इसलिए हम इसको रिलीजियस भी बोलते हैं। बिब्लिकल मैटर्स रहे तो इसको बिब्लिकल भी बोलते हैं। इसलिए इसका आपका नाम हो गया। अब कंटिन्यू आप देखेंगे Italian, Petrarchan, classical, Miltonic, religious, biblical, इस तरह के इतने यानी नाम से आप बोल सकते हैं। यहाँ इंग्लैंड में जब इसी में कुछ इनोवेशन के साथ इसको प्रेजेंट किया गया तो हम यहाँ इसको हम बोल रहे हैं एलिजाबेथन। शेक्सपियर ने इसमें बहुत काम किया, उसने बहुत यानी इसकी प्रैक्टिस की, इसलिए ये प्रैक्टिस में आ गया। It, it known after his name, attached after his name, so Shakespearean sonnet. Shakespeare ने नवाचार थीमेटिक किया, नई प्रेजेंटेशन उसमें रखी, इसलिए उसको हम बोलते हैं लव सोनेट। उसको हम इंग्लिश की भावनाओं से यानी वो जुड़ा, इसलिए उसको बोलते हैं इंग्लिश सोनेट। उसको हम नवाचारी हुआ, इसलिए हम उसको बोलते हैं रोमांटिक सोनेट। ये इस तरह के इनके नाम हो गए। अब आप Characteristics of English sonnet, outstanding characteristic of English sonnet. यदि इंग्लिश सोनेट की आउटस्टैंडिंग कैरेक्टरिस्टिक्स की हम बात करते हैं तो जिस तरह से आपका पेट्रार्कन मॉडल का स्ट्रक्चरल थीमेटिक, तो थोड़ा यहाँ इस सोनेट में आपको अंतर मिलेगा। Shakespearean sonnet divided in four parts. आपका शेक्सपियरियन सोनेट है जो फोर यानी जो स्टेंजा जो फोर पार्ट्स में यानी जो बटा है। There are three quatrains, तीन quatrain, a quatrain, a stanza of four lines. एक स्टेंजा जो यानी आपका फोर लाइन का है, ये आपका चेंज यहाँ हुआ। दूसरा fourth stanza, stanza of two lines and regarded और कॉल्ड आपका कपलेट। कपलेट आपका टू लाइंस स्टेंजा। ये स्ट्रक्चरल डिवीजन आपको जो है मिला इसमें शेक्सपियर में, ये अंतर आपको दिख रहा है। Rhyme scheme also arranged in a new आपका स्कीम, नए तरीके से राइम स्कीम में थोड़ा सा अंतर आया। और शेक्सपियरियन में आप देखेंगे कि rhyme scheme of Shakespearean sonnet A B A B, C D C D, E F E F and last में कपलेट में आपको मिलेगा जी जी। ये एक फ्रेम्ड वर्क हो गया और ये यानी फॉलो किया गया। जिन शेक्सपियरियन सोनेट में ये दो बेसिक यानी चेंज आए और इनके साथ थीमेटिक चेंज रहा। आपका शेक्सपियरियन सोनेट में जब आपका फर्स्ट क्वेट्रेन, सेकंड क्वेट्रेन, इसमें आपका पहला जो सोनेट का जो क्वेट्रेन होगा शेक्सपियरियन का, उसमें आपका आइडिया और थीम इज प्रेजेंटेड। सेकंड में आपका जो थीम है उसको बढ़ा दिया जाएगा और थर्ड में उसको पूर्ण रूप से यानी बढ़ा दिया जाएगा, मीन्स आइडिया को पूरा यानी करा जाएगा, उसमें पूरा बढ़ा दिया जाएगा। इसको हम बोलते हैं second quatrain is expansion and third quatrain is extension and by couplet it's sealed और कपलेट से सील्ड जाएगा। ये इसका एक थीमेटिक और ये आपका इसका स्ट्रक्चरल यानी जो स्टेटस बना। हमने दोनों को अलग-अलग करके जब देखा, Petrarchan model sonnet, इसकी distinct characteristics, Shakespearean sonnet distinct characteristics हमने ली, लेकिन दोनों यदि सोनेट बेस पे हम बात कर रहे हैं तो सोनेट आइदर this और दैट, चाहे ये हो चाहे ये हो, लेकिन उनकी जो सिमिलरिटीज है on the basis of the term sonnet, तो आप देखेंगे सबसे पहले आप आइए a poem of a fourteen line, ten syllables in each line, five feet in each line, iambic pentameter in each line and rising rhyme scheme. ये आपकी सिमिलरिटीज आपकी सोनेट की होगी एंड इंडिविजुअल करैक्टरिस्टिक्स। हम जब सिमिलरिटीज एंड इंडिविजुअल करैक्टरिस्टिक्स को जब एक साथ हम अटैच करते हैं तो वो एक प्रकार से आपका पूरा होता है। हम आपसे इस सोनेट के माध्यम से बात करना ही चाह रहे हैं कि एग्ज़ाम्स में इससे रिलेटेड जब आपसे क्वेश्चंस किए जाते हैं तो आपको दो तीन चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है। कोई भी, जैसे अभी आपका हमने यहाँ एक वर्ड बोला था वाट, आपका इसका फुल नेम यदि आपसे हो तो और बढ़िया चीज़ है, क्योंकि कॉम्पिटिशन्स में कंफ्यूज करने के तरीके ये है। थॉमस वॉट, हम हमारी हैबिट में है पेट्रार्क, लेकिन फ्रांसिस्को यानी पेट्रार्क, क्योंकि चार ऑप्शन दे के और वो एक जगह वाट आपका सिंगल देगा, फिर आपका एक फुल देगा फ्रांसिस्को यानी वाट, और एक जगह स्पेलिंग डिफेक्टिव देगा और चार ऑप्शन में इसलिए, और हमारी हैबिट में वाट आया हुआ है और श्योरली हम कंफ्यूज हो सकते हैं। इसलिए स्टडी पर्पज से आप बारीकी से ये भी ध्यान रखें कि यदि किसी पोइट का, यदि किसी पोएम का या कोई ऐसा रेफरेंस है तो उसकी फुल स्पेलिंग पे भी ध्यान दें। यदि आप ये ध्यान रखते हैं तो आपके एक एक जो इन्फॉर्मेशन है, एक एक लाइन है, वो आपका जैसे जनरली आपके छोटे छोटे क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे, सोनेट मीन्स, सोनेट का यानी मतलब है, तो आपका sonnet means original dictionary meaning a song, sonnet originated, आपका आंसर हो जाएगा Italy, sonnet originally originated in the world, आपका वर्ड दिया जाएगा तो आप वर्ड पहचानेंगे सोनेटो। सोनेट से यानी जो आपका मेंटर, क्लासिकल मेंटर, तो पेट्रार्क। आपका यदि इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं जो कि इंफॉर्मेशन के साथ बेसिकली एक कंफ्यूजन ये रहता है सोनेट कितने प्रकार के।
यदि टर्मोलॉजिकली टेक्निकल आपसे कहा जाता है कि basic, basically how many sonnets are there, answer is two. But technically ये कहा जाए how many sonnets are there, no doubt हम ऑप्शन को देखेंगे और उसके अकॉर्डिंग आप बात को समझेंगे, वहाँ तीन आएँगे। Modern sonnet is also regarded, modern sonnet is also count. और इस चीज़ को ध्यान में रखें कि क्वेश्चन का टेक्निकल अप्रोच समझें। हम बहुत सारे ऐसी यानी जो है टेक्निकल चीज़ें हैं, जैसे भी हमने आपसे डिस्कस किया कि आयम्बिक पेंटामीटर क्या, तो ये ज़रूर हर तरह के एग्जाम में पूछा जाता है। आयम्बिक पेंटामीटर मीन्स, और चार ऑप्शन आपको देगा। सिलेबल मीन्स, हमारे पास सिलेबल का मीनिंग हो गया, अब minimal part of a word, यानी शब्द का कम से कम छोटा से छोटा शब्दांश, that has no further chance to be uttered and to be spoken, ऐसे यानी क्वेश्चंस। फूट मीन्स हमने डिस्कस किया फूट, हमारे यहाँ यानी क्वेश्चन अभी आपने इस चर्चा में देखा। सबसे पहले पेट्रार्कन मॉडल सोनेट में इंग्लैंड में इनोवेशन यानी किसने किया, Earl of Surrey. Petrarchan model sonnet in England practice में यानी किसके द्वारा किया गया, किसके द्वारा इसको फ्लोरिश किया गया, due to a lot of practice it is flourished by Shakespeare, Shakespeare के द्वारा। यानी हमारा जो सोनेट यहाँ पर आया उस समय कौन सा यानी जो समय था, एलिजाबेथन एज, तो सिक्सटीन्थ सेंचुरी के लगभग ये यहाँ यानी जो है प्रैक्टिस में ज़्यादा आया, लाया गया यानी आपका थॉमस वाट और सरे के द्वारा। इस तरह से हम इन पर ध्यान रखेंगे। आपका मॉडर्न और इरेगुलर जो सानेट है उसके अलग-अलग यानी जो है आपका, हम कह रहे हैं मॉडर्न या उसी को कह रहे हैं इरेगुलर या उसी को कह रहे हैं सूडो, और सूडो मॉडर्न इरेगुलर जो सॉनेट्स हैं ये आपका टर्म के आधार पर ही आपका क्लियर है कि इसमें आपका न तो पेट्रार्कन मॉडल सोनेट और न ही आपका, अ, इंग्लिश सोनेट पैटर्न, ये दोनों ही उसमें बिल्कुल यानी फॉलो नहीं किया। ऐसे टाइप के जो सोनेट्स हैं, ऐसी टाइप की जो पोएम है उसको यानी सोनेट कहा गया। या ऑक्सीटन सोनेट, स्पेंशियन सोनेट और कर्टल सोनेट, इनकी अपनी अपनी विशेषताएं, कुछ इनकी जो है dissimilarities of the basic sonnets, so these are regarded in the third category, इसलिए ये यानी थर्ड कैटेगरी में है। अब ये बात अलग है कि यदि हम बात करते हैं शेक्सपियर के सोनेट्स की, how many Shakespeare sonnet are there, how many Miltons are there, and what are the thematic status of Shakespeare sonnet, Miltonic sonnets. तो जनरली एक कोई सा भी सोनेट है, आइदर मिल्टोनिक और शेक्सपियरियन, लेकिन एक चीज़ सोनेट जो पोएम है उसमें देखा गया कि यदि हमारा सोनेट रहेगा मिल्टोनिक तो ऑक्टेव पार्ट जो होगा उसमें थीम प्रेजेंट होगी और sestet part itself the resolution, sestet part में उसका जो रिजोल्यूशन, उसका सोल-, सॉल्यूशन यानी जो है हमें मिलता है। थीमेटिकल तरीके से यदि हम बात करते हैं in the hand of Milton, तो आप यूँ भी कह सकते हैं कि आपका जो मिल्टोनिक सोनेट है वो ऑक्टेव पार्ट जो है एम्बिशियस और सेस्टेट पार्ट जो है वो संबिशिय होगा। शेक्सपियरियन सोनेट में हम चलेंगे तो शेक्सपियरियन सोनेट में आपने देखा कि पहला जो स्टेंजा that is क्वाट्रेन, आपका जो क्वार्टर फोर्टीन, फोर लाइन का जो है उसमें आपका आइडिया प्रेजेंट किया और आपका सेकंड और थर्ड में आइडिया को यानी बढ़ाया गया। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आपका शेक्सपियरियन सोनेट में क्वाट्रेन जो पार्ट है, फर्स्ट क्वाट्रेन, उसमें थीम और idea is introduced and then the theme is, theme is in second stanza आपका expanse and in third stanza extend, then फिर आपका, आ, आ, कपलेट रहेगा, उस कपलेट में उसको जो है ग्राउंड यानी जो है थीमेटिक ग्राउंड पर उसको सीज कर दिया जाएगा। ये दोनों का थीमेटिक अलग-अलग अपना स्ट्रक्चर है, स्टैंडर्ड होगा। मुझे लगता है कि इस सोनेट टर्म को यही हम यानी जो है लें दोनों डिस्टिंक्ट, तो अब इसमें जोड़ा ही जा सकता है कि शेक्सपियर ने यानी जो है किस तरह से यानी इसको किया। ये हम किसी और वीडियो में बात करेंगे।
शेक्सपियरियन सोनेट का स्टेटस क्या है, शेक्सपियरियन सोनेट का HISTORY क्या है, शेक्सपियरियन सोनेट का स्टाइल क्या है और मिल्टोनिक सोनेट का स्टाइल क्या है, HISTORY क्या है, कितने सोनेट लिखे, कौन-कौन से सोनेट में किस तरह की यानी बात हुई। I think it's enough and then we will meet in next video. Thank you for watching.